नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है मेरा चैनल AdmissionWala पर। और जैसे कि कहा था 11 बजे रिजल्ट आएगा, आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है, आप अपने लॉगिन में जाकर उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में देखेंगे कि आपको रिजल्ट कैसे डाउनलोड करना है और थोड़ी सी समरी की भी बात करेंगे। तो चलिए बिना देरी के करते हैं वीडियो में शुरुआत। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि जितने स्टूडेंट्स इस साल जी जो उनकी परसेंटेज है एब्सेंट की वो ज़्यादा है, तकरीबन डेढ़ लाख स्टूडेंट्स इस साल एब्सेंट थे एग्जाम में, तो एक नोट करने वाली बात है। दूसरी बात है कि उनके टॉपर की लिस्ट भी आपको मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। यहाँ पे हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आपको उनका तफसील जो है वो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। आपको पता भी होगा, मैंने ऑलरेडी हमारे डिस्कशन बॉक्स में या फिर वो आप जो कॉलम है वहाँ पे आपने डाल दिए। तो थोड़ी सी तुलनात्मक हम अभ्यास करेंगे उन दोनों का। तो इस साल पीसीएम के लिए जो तकरीबन एक लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड स्टूडेंट है, पीसीबी के लिए दो लाख ग्यारह हज़ार के। पिछली बार की बात करें तो पीसीएम में थे दो लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड और पीसीबी में थे दो लाख एटी वन थाउजेंड, लेकिन इसमें डिवाइड हो गए थे पीसीएमबी वाले भी स्टूडेंट। तो एक स्टूडेंट हो सकता है कि दो जगह पे भी उसका काउंट आया हो। और एक परसेंटाइल में तकरीबन दो हज़ार सत्ताईस सौ स्टूडेंट थे पीसीएम की बात करें, और पीसीबी की बात करें तो अट्ठाईस सौ स्टूडेंट थे। लेकिन इस बार सत्रह सौ स्टूडेंट हो गए एक पर परसेंटाइल में, और पीसीबी के एक परसेंटाइल में स्टूडेंट हो गए इक्कीस सौ के आसपास। तो लाजमी है कि थोड़ा सा कट ऑफ नीचे आ जाए। बात करेंगे, जल्दी से मुड़ जाएंगे हमारे सेक्शन की तरफ, जो है कि हमें मार्कशीट डाउनलोड कैसे करनी। तो आपको पता है, यहाँ से जाइएगा आप सीधा आपके वेब पोर्टल पर चले जाइएगा। वहाँ जाने के बाद आपको ये यहाँ से आपको लॉगिन करना है। यहाँ पे आपका लॉगिन आईडी डाल दीजिएगा, पासवर्ड डाल दीजिएगा, ये कैप्चा यहाँ पे डाल दीजिएगा और लॉगिन कर दीजिएगा। आपने इसको कई बार किया है, इसको सीधा प्रोसीड करना है। यहाँ पे कुछ ज़्यादा टाइम वेस्ट आपको नहीं करना है, यहाँ पे भी प्रोसीड करना है। एक जो डायलॉग बॉक्स आएगा उसे भी बोलना कि हाँ मुझे जाना है आगे। और सिर्फ यह विंडो आने के बाद आप क्लिक कीजिएगा my application पे, यहाँ पे आपका स्कोर कार्ड आ जाएगा। कल यहाँ पे भी आपको लिंक प्रोड्यूस कर देंगे, या फिर बाहर भी, मतलब आपको लॉगिन करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, वहां से भी आप अपने रिजल्ट डाउनलोड कर पाओगे। तो फिलहाल यहाँ पे आप क्लिक क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन होगा। यहाँ पे आपको सिंपली आपका ग्रुप सेलेक्ट करना है, ग्रुप सेलेक्ट कीजिएगा। इनिशियली हो सकता है कि आपको मैसेज दे हो कि आपका स्कोर कार्ड जनरेट नहीं हुआ है, लेकिन थोड़ी देर बाद वो आ जाएगा। इस प्रकार से आ जाएगा। यहाँ से आप अपना स्कोर कार्ड प्रिंट कर सकते हैं, उसे पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं। आपका यहाँ पे पूरा स्कोर आ जाएगा। थोड़ा सा नीचे आ जाओगे उसमें तो फिर आपका यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स जो भी आपका ग्रुप है उसका स्कोर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आपने दोनों भी एग्जाम दिए तो एक बार आप अपने पहले ग्रुप का, दूसरी बार दूसरे ग्रुप का, आप इस प्रकार से आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही जल्द एडमिशन प्रोसेस शुरू होगी, उसमें आने वाले सारे सारे हम पड़ाव पर मैं आपके साथ रहूंगा। जो भी कुछ प्रॉब्लम आएगा उसे हम सॉल्व करेंगे। जो भी कुछ ऐसी बातें हैं जो ज़्यादातर हमें पता नहीं चलती है, जो भी कुछ टिप्स होंगी, ट्रिक्स होंगी एडमिशन सिस्टम की, वो मैं ज़रूर आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। रुकते यहाँ पे, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। जाते जाते आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you, शुभ रात्रि।